ओम श्री विष्णवे नमः। एकादशी का व्रत सनातन धर्म में सबसे अधिक प्रचलित व्रत माना जाता है। साल भर में कुल 24 एकादशी व्रत होते हैं, किंतु इन सभी एकादशी व्रतों में ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी सभी से बढ़कर फल देने वाली मानी जाती है। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी है nirjala ekadashi, और इस एक दिन व्रत रखने से साल भर की अन्य तेईस एकादशी व्रतों का फल भी प्राप्त हो जाता है। जो लोग भी साल भर की सभी एकादशी का व्रत ना रख पाते हो तो ऐसे में साल भर में एक बार आने वाली ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की निर्जला एकादशी का व्रत रखकर अपने किए हुए सभी प्रकार के पापों से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं, और ऐसे में उन्हें अंत में मोक्ष की प्राप्ति भी होती है, अर्थात बार बार इस दुनिया में नहीं आना पड़ता। इस बार साल 2022 में निर्जला एकादशी व्रत की तिथि के बारे में लोगों के मन में दुविधा जरूर होगी, क्योंकि ये तिथि इस बार दो दिन तक रहने वाली है। तो इस तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में आपको वीडियो के लास्ट में बताया जाएगा कि किस दिन आपको व्रत रखना चाहिए और किस तिथि को आपको व्रत का पालन करना चाहिए। सबसे पहले तो आप सभी को निर्जला एकादशी व्रत की ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान श्री हरि और माँ लक्ष्मी जी की कृपा से आप सभी के मनोरथ पूर्ण हो। निर्जला एकादशी व्रत को भीमसेनी एकादशी या पांडव एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। पौराणिक मान्यता ऐसी है कि पांच पांडवों में से भीमसेन ने इस व्रत का पालन किया था और वो इस व्रत के प्रभाव से वैकुंठ लोक को गए थे। इसी कारण इस एकादशी का नाम भीमसेनी एकादशी भी है। निर्जला एकादशी का व्रत रखने वाले भक्तों को इस दिन जल का पूरी तरह से त्याग करना चाहिए। जल का त्याग करने के कारण ये एकादशी और भी कठिन हो जाती है, क्योंकि एक तो ज्येष्ठ का महीना होता है, साल भर में सबसे गर्म महीनों में से एक माना जाता है, और इस एकादशी का व्रत हमें जल के महत्व को भी बताता है कि किस प्रकार जल के बिना जीवन नहीं है, और एक दिन जल ग्रहण ना करने से हमें जल की उपयोगिता भी पता चलती है। इस दिन जो लोग निर्जल रहकर व्रत ना रख पाए वो सामान्य एकादशी व्रत की तरह इस व्रत का पालन कर सकते हैं, इस व्रत को रख सकते हैं। पुराणों में वर्णित निर्जला एकादशी व्रत की कथा के अनुसार जब वेद व्यास जी ने पांडव भाइयों को चारों पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष देने वाले एकादशी व्रत का संकल्प कराया था, तब धर्मराज युधिष्ठिर ने कहा कि हे जनार्दन, ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी पड़ती हो, कृपया उसका वर्णन कीजिए। तब भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि हे राजन, इसका वर्णन परम धर्मात्मा व्यास जी करेंगे, क्योंकि ये संपूर्ण शास्त्रों के तत्वज्ञ और वेद वेदांगों के पारंगत विद्वान हैं। तब भगवान श्री कृष्ण के कहने पर श्री वेद व्यास जी इस प्रकार कहने लगे कि कृष्ण और शुक्ल पक्ष की एकादशी में अन्न ग्रहण करना वर्जित होता है। द्वादशी तिथि को स्नान करके पवित्र होकर फूलों से भगवान केशव की और भगवान श्री हरि की पूजा की जाती है। फिर पहले ब्राह्मणों को भोजन देकर अंत में स्वयं भोजन करना चाहिए। ये बात सुनकर भीमसेन कहने लगे, परम बुद्धिमान पितामह, मेरी उत्तम बात भी सुन लीजिए।
राजा युधिष्ठिर, माता कुंती, द्रौपदी, अर्जुन, नकुल और सहदेव ये एकादशी को कभी भोजन नहीं करते और मुझसे भी हमेशा एकादशी का व्रत रखने के लिए कहते हैं कि भीमसेन एकादशी को तुम कुछ भी मत खाया करो, अन्न ग्रहण तो बिल्कुल मत किया करो। परंतु मैं उन लोगों से यही कहता हूं कि मुझसे भूख नहीं सही जाएगी। हे व्यास जी, मैं तो एक क्षण को भी भूखा नहीं रह सकता। भीमसेन की बात सुनकर व्यास जी कहने लगे, यदि तुम नरक को दूषित समझते हो और तुम स्वर्गलोक की प्राप्ति की इच्छा रखते हो तो भीमसेन, दोनों पक्षों की एकादशी के दिन भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। भीमसेन व्यास जी की बात सुनकर परेशान होकर कहने लगे, हे महाबुद्धिमान पितामह, मैं आपके सामने सच कहता हूं, मुझसे एक बार भोजन करके भी व्रत नहीं किया जा सकता, फिर उपवास करके तो मैं कैसे रह सकता हूँ? व्यास जी, मेरे पेट में व्रत नामक अग्नि हर समय जलती रहती है, इसलिए जब भी मैं बहुत अधिक खाता हूँ तभी ये अग्नि शांत हो पाती है। इसलिए हे महामुने, मैं पूरे वर्ष भर में केवल एक ही उपवास कर सकता हूँ जिससे मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो जाए और जाने अनजाने में किए गए पापों का नाश भी हो जाए। गुरुवर, यदि शास्त्रों में ऐसा कोई व्रत का विधान हो तो कृपया मुझे बताइए, ताकि मैं भी उस एक व्रत को करके सभी प्रकार के पापों से मुक्त हो जाऊं। कोई एक ऐसा व्रत का निश्चय करके मैं उसका यथोचित रूप से पालन भी करूंगा। भीमसेन की व्यथा सुनकर व्यास जी कहने लगे, भीम, ज्येष्ठ मास में सूर्य वृष राशि पर हो या मिथुन राशि पर, शुक्ल पक्ष में जो भी एकादशी हो उसका यत्नपूर्वक निर्जल व्रत करो। यानी कि इस दिन तुम्हें अन्न के साथ साथ जल का भी त्याग करना होगा। केवल कुल्ला या आचमन करने के लिए ही मुख में जल डाल सकते हो, उसे छोड़कर किसी भी प्रकार का जल विद्वान पुरुष अपने मुख में ना डाले, नहीं तो ये व्रत भंग हो जाता है। एकादशी को सूर्योदय से लेकर दूसरे दिन अर्थात द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक जो मनुष्य जल का त्याग करे तभी ये व्रत पूर्ण माना जाता है। इसके बाद द्वादशी तिथि को सुबह जल्दी स्नान करके शुभ मुहूर्त में ब्राह्मणों को विधि पूर्वक जल से भरे पात्र का और स्वर्ण का और अपनी सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ दक्षिणा का दान करे। इस प्रकार सब विधान पूरा करके जितेंद्रिय पुरुष ब्राह्मणों के बाद भोजन ग्रहण करे तो वर्ष भर में जितनी भी एकादशियां होती हैं उन सभी का फल इस निर्जला एकादशी व्रत करने मात्र से ही मनुष्य प्राप्त कर लेता है और इसमें कोई भी संदेह नहीं है। शंख, चक्र और गदा धारण करने वाले भगवान श्री हरि ने स्वयं मुझसे कहा था कि यदि मनुष्य सबको छोड़कर एकमात्र मेरी शरण में आ जाए और एकादशी के दिन निराहार रहे और ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन निर्जल रहे तो वह सभी पापों से छूट जाता है। हे कुंती नंदन, निर्जला एकादशी के दिन श्रद्धालु स्त्री पुरुषों के लिए जो विशेष दान और कर्तव्य विहित है उन्हें भी सुनो।
इस दिन जल में शयन करने वाले भगवान विष्णु का पूजन और जलमयी धेनु यानी कि पानी में खड़ी हुई गाय का दान करना चाहिए। सामान्य गाय या घी से बनी गाय का दान भी किया जा सकता है। इस दिन दक्षिणा और कई तरह की मिठाइयों से ब्राह्मणों को संतुष्ट करना चाहिए। उनके संतुष्ट होने पर ही श्री हरि मोक्ष प्रदान करते हैं। जिन्होंने श्री हरि की पूजा और रात में जागरण करते हुए इस निर्जला एकादशी का व्रत किया है, उन्होंने अपने साथ ही बीती हुई सौ पीढ़ियों को और आने वाली सौ पीढ़ियों को भगवान वासुदेव के परम धाम में पहुंचा दिया है। निर्जला एकादशी के दिन अन्न, वस्त्र, गौ, जल, शैया, सुंदर आसन, कमंडल और छतरी का दान करना चाहिए। जो श्रेष्ठ तथा सुपात्र ब्राह्मणों को जूते का दान करता है, वह सोने के विमान पर बैठकर स्वर्गलोक को जाता है। और जो इस एकादशी व्रत की महिमा को भक्तिपूर्वक सुनता है अथवा उसका वर्णन करता है, वह भी स्वर्गलोक में जाता है। चतुर्दशी युक्त अमावस्या को सूर्य ग्रहण के समय श्राद्ध करके मनुष्य जिस फल को प्राप्त करता है, वही फल इस कथा को सुनने मात्र से भी मिल जाता है। भीमसेन, ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की जो शुभ निर्जला एकादशी है, उसका निर्जल रहकर व्रत करना चाहिए। उस दिन श्रेष्ठ ब्राह्मणों को शक्कर के साथ जल के घड़े का दान करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य भगवान विष्णु के समीप पहुंचकर आनंद का अनुभव करता है। इसके बाद द्वादशी तिथि को ब्राह्मण भोजन कराने के बाद स्वयं भोजन करना चाहिए। जो भक्त इस प्रकार पूर्ण रूप से पाप नाशिनी एकादशी का व्रत रखता है, वह सभी प्रकार के पापों से मुक्त होकर आनंदमय पद को अर्थात वैकुंठ लोक को प्राप्त हो जाता है। व्यास जी के मुख से इन वचनों को सुनकर फिर भीमसेन ने भी इस शुभ निर्जला एकादशी का व्रत रखा था, जिसके प्रभाव से उन्हें साल भर में पड़ने वाली सभी तेईस एकादशी व्रतों का पुण्य भी मिल गया और अंत में उनके सभी पापों का नाश होकर वे भी स्वर्गलोक को गए। निर्जला एकादशी का व्रत वैसे तो बिना जल के ही रखा जाता है, यानी कि इस दिन एकादशी के सूर्योदय से लेकर द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक पूरी तरह से जल का त्याग किया जाता है। व्रत 24 घंटे तक रखा जाता है। तो इस बार जो निर्जला एकादशी है वो दो तिथि में है, 10 जून शुक्रवार के दिन और 11 जून शनिवार के दिन। ऐसे में दशमी तिथि युक्त एकादशी है 10 जून शुक्रवार को और द्वादशी तिथि युक्त एकादशी का व्रत रखा जाएगा 11 जून शनिवार के दिन। 10 जून को जो लोग व्रत रखेंगे वो 11 जून शनिवार को दोपहर के बाद ही व्रत का पालन कर सकते हैं, क्योंकि इस दिन सुबह के समय हरिवासर का समय रहेगा। और 11 जून को जो लोग व्रत रखेंगे वो रविवार को सुबह बहुत जल्दी, जिनके लिए शुभ मुहूर्त जो है व्रत पालन का वो बहुत ही कम है, तो उस समय आपको व्रत का पालन करना होगा। तो देखिए, अगर द्वादशी तिथि की बात करें तो द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 11 जून शनिवार को सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट से और समाप्त होगी बारह जून रविवार को सुबह तीन बजकर तेईस मिनट पर जब भी द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले ही समाप्त हो जाती हो तो उस तिथि में त्रयोदशी तिथि युक्त द्वादशी तिथि को भी आप व्रत का पालन कर सकते हैं। ऐसा शास्त्रों में एकादशी व्रत का विधान बताया गया है। कई बार लोग त्रयोदशी तिथि को व्रत खोलना अशुभ मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि कई बार ऐसा संयोग पड़ जाता है। तिथियों के घट बढ़ के कारण ये संयोग इस बार ही पड़ रहा है। अब जान लीजिए व्रत पारण के यानी कि व्रत खोलने के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो 10 जून शुक्रवार को जो एकादशी का व्रत रखेंगे उनके लिए 11 जून शनिवार के दिन दोपहर एक बजकर चौवालीस मिनट से लेकर चार बजकर बत्तीस मिनट तक का मुहूर्त व्रत खोलने के लिए रहेगा, क्योंकि सुबह के समय हरिवासर का समय रहेगा। ऐसे में आप सुबह के समय इस व्रत को भूल कर भी ना खोलें। हरिवासर के समय खोले गए व्रत को भगवान श्री हरि कभी भी स्वीकार नहीं करते हैं। जो लोग 11 जून शनिवार को निर्जला एकादशी का व्रत रखेंगे उनके लिए 12 जून रविवार के दिन एकादशी व्रत का पारण मुहूर्त रहेगा सुबह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर आठ बजकर दस मिनट तक। आपको एकादशी का व्रत हर हाल में जो शुभ मुहूर्त बताया गया है उसके अंदर ही अंदर खोल लेना होता है। मुहूर्त बीतने के बाद जो व्रत खोला जाता है तो उसका अधूरा फल ही प्राप्त होता है।